Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग कोलकाता NCC T20 की बात करेंगे, जो कि मैच होने वाला है Kalimpong Falcon versus Coimbatore combine Avenger के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान और वाइस कप्तानशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरी कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारे टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं, जैसे कि हम लोग यहाँ पर बिग बैश लीग कवर कर रहे हैं, जिम्बाब्वे वर्सेस श्रीलंका कवर करें, इसके साथ साथ इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान कवर करें। सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको टेलीग्राम पे देने वाला हूँ। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर M G R sports academy बारह गुनसीमा वेस्ट बंगाल इंडिया में खेला जाएगा। जहां से पिच रिपोर्ट की बात करें तो यहाँ पर न्यूट्रल और बैलेंस रहेगी। अभी देखो रन्स की बात की जाए तो रन्स यहाँ पर ठीक ठाक बन जाते हैं, इवन वन थर्टी वन फोर्टी भी बन सकते हैं। इसके इसके अलावा यहाँ पर इसी ग्राउंड के ऊपर कई बार देखो वुमन मैचेस खेली गई थी इससे पहले यहाँ पर बंगाल टी ट्वेंटी के अंदर, और वहाँ पर हमने कई बार अच्छे स्कोर भी देखे हुए हैं वुमन मैचेस के अंदर, तो हो सकते हैं, लेकिन एवरेज हम लोग वन थर्टी वन फोर्टी मान के चल सकते हैं। चेजिंग में ज़्यादातर पहले बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहता है, तो टीम टॉस के पहले बल्लेबाजी करना पसंद करेगी। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर के एफ की। तीन मैच खेली, एक मैच जीती, दो मैच हारी। ओपनिंग में यहाँ पर दिंकू रे और इनके साथ यहाँ पर अनिर्बान संसमन ने ओपनिंग करवाया। अनिर्बान जिन्होंने पहली मैच के अंदर थर्टी सेवन किए थे, इसके बाद पिछली दोनों मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया। ओवरऑल भी ठीक है, यहाँ पर चौदह मैच के अंदर एक सौ तीन रन है, करीब दस के एवरेज से, तो कोई चॉइस ना मिले तो ट्राई करिएगा। बाकी दिंकू रे इंपॉर्टेंस रहेंगे। पहले मैच के अंदर चौंसठ रन किए थे, फिर इसके बाद पिछली दोनों मैच के अंदर बैटिंग से तो कुछ नहीं किया, लेकिन सेकंड मैच के अंदर ओवर्स निक, विकेट निकाली थी, लास्ट मैच के अंदर ओवर्स करवाई और विकेट लेस रही। ओवरऑल आठ मैच के अंदर करीब तैंतीस के एवरेज से दो सौ साठ रन है। बैटिंग से आप लोग इनसे एक्सेप्टेशन रख सकते हो। इसके साथ सयान डे जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन से वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे। चौदह मैच के अंदर करीब छत्तीस के एवरेज से दो सौ छियासी रन है। पहली मैच के अंदर बैटिंग नहीं आई, इसके बाद इन्होंने चालीस रन किए और चौबीस रन किए, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक है यहाँ पर सयान डे विकेट कीपिंग सेक्शन से। सुमित गोयल की बात करते हैं जो कि पिछले तीनों मैच के अंदर विकेट निकालते हुए आ रहे हैं। और परफॉर्मेंस की बात की जाए तो अठारह और सत्रह जैसे दो बैटिंग से भी परफॉर्मेंस दी है, तो एज अ प्लेयर ऐसे वेरी इंपॉर्टेंट पिक इवन इस मैच के लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप की चॉइस बन सकती है आपके लिए। इसके साथ विशाल तमंग जो कि डिफॉल्ट कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है, मैक्सिमम पब्लिक के कप्तान रहेंगे और हमारी टीम के भी रह सकते हैं। देखो तीनों मैच के अंदर जैसे बैटिंग से इन्होंने सिक्सटी टू, ट्वेंटी फोर और फोर्टी टू जैसे स्कोर किए। साथ में यहाँ पर ओवर्स भी करवा रहे हैं। विकेट उनको हालांकि एक ही मैच के अंदर मिली है, बाकी आठ मैच के अंदर करीब अट्ठावन, फिफ्टी एट की एवरेज से यहाँ पर वन सेवेंटी सिक्स रन है, नौ विकेट है यहाँ पर। लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं। इसके साथ यहाँ से बात करते हैं प्रीतम बारिक की, जो कि अभी तक तीन मैच खेले, तीनों ही मैच के अंदर विकेट निकालते हुए आ रहे हैं। सात मैच के अंदर ओवरऑल ग्यारह विकेट है इस प्लेयर की, राइट आर्म फास्ट गेंदबाज हैं। फिर बात करते हैं हम लोग यहाँ पर डीचन लेपका की, जो कि यहाँ पर तीनों मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया, तो थोड़ा सा रिस्क है यहाँ पर इनको लेके जाने में, right hand right arm medium fast गेंदबाज। इसके अलावा यहाँ से इस प्लेयर ने कंफ्यूज करके रखा हुआ है। देखो अभी तक तीनों मैच के अंदर बैटिंग नहीं आई। अभी इस टूर्नामेंट से पहले इनके मुझे आंकड़े मिले जहाँ पर तीन टी ट्वेंटी मैच के अंदर तीन सौ पचासी रन है इनके, थ्री एट्टी फाइव, जिसमें से एक मैच के अंदर दो सौ चार रन की पारी खेली हुई है इस बंदे ने। तो कंफ्यूज है, कंफ्यूजन है थोड़ा सा, क्योंकि बैटिंग से यहाँ पर इनको चांस मिले नहीं है। ओवरऑल ये आंकड़े मतलब इस टूर्नामेंट से पहले के आंकड़े यहाँ पर इनके लोकल टूर्नामेंट के अंदर चाहो तो यहाँ पर इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो I think, क्योंकि वहाँ पर जो दो सौ चार रन की पारी खेली थी ना, वहाँ पर ये भाई साहब ओपनिंग में थे। हो सकता है यहाँ पर इनको बैटिंग से कभी भी ऊपर खेलने का मौका मिल जाए, तो रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। बाकी तीनों मैच के अंदर परफॉर्मेंस इनका कुछ खास नहीं है, तो मैं यहाँ पर एक रिस्क ले रहा हूँ विवेक शर्मा के ऊपर। बाकी आप लोग चाहो तो इनको ले सकते हैं, चाहो तो ड्रॉप कर सकते हैं। स्वराज शर्मा जो कि पहली मैच के अंदर एक एक विकेट निकाला था, पिछली मैच के अंदर विकेट लेस रहे, और ओवरऑल पाँच मैच के अंदर पाँच विकेट है। और समी शमशेर अली की बात करें तो लास्ट में क्या ओवर्स नहीं करवाई, पहली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाली थी। तो इन दोनों में से किसी एक को जरूर ले सकते हैं आप लोग, क्योंकि ओवर्स करवा सकते हैं दोनों के दोनों। नीमा तमंग ओके ओके रहेंगी, जीएल में ट्राई करोगे। स्टार्टिंग में यहाँ पर P Barik, S Sharma, death overs में गेंदबाजी हुई नहीं। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। बात करते हैं हम लोग यहाँ पर टीम सीए की, तीन मैच खेली है और तीनों की तीनों हार के आ रही है, तो अपनी पहली जीत की तलाश में। और यहाँ पर ओपनिंग की बात की जाए तो शौविक हल्दर और इनके साथ यहाँ पर आकाश जाना ने ओपनिंग करवाया था। आकाश जाना जो कि लास्ट मैच के अंदर सिर्फ जीरो रन बनाए, बाकी हम लोग अभी इनको बोलेंगे कि भाई थोड़ी बहुत रन बना के जाना, <laughs> मतलब जल्दी आउट मत हो जाना। ओके, तो शुरुआत ज़बरदस्त रही थी, यहाँ पर एक दो विकेट निकाला था पहले मैच के अंदर, दूसरे मैच के अंदर चालीस रन किए थे। और शौविक हल्दर की बात करें तो लास्ट मैच के अंदर हमने इनको लिया था, हालांकि एक रन बना के आउट हो गए। ओवरऑल अट्ठाईस मैच के अंदर करीब तेईस की वजह से पाँच सौ नौ रन है इनके ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात की जाए तो। इसके साथ जाना वेरी इंपॉर्टेंट पिक, इसके साथ अरूप घोष जो कि एज अ प्लेयर के साथ आप लोग कप्तान वाइस कैप्टन कर सकते हो, तीनों मैच के अंदर यहाँ पर टॉप में भी खिलाए। हालांकि बैटिंग से सिर्फ पहली मैच के अंदर ही चौबीस किए थे, इसके बाद पिछली दोनों मैच के अंदर बैटिंग से तो कुछ नहीं किया, लेकिन दोनों मैच के अंदर ऐसे विकेट जरूर निकाली है। तो तीनों मैच के अंदर विकेट निकालते आ रहे हैं तो अरूप दास को जरूर लेके जाएंगे। सोहन दास जो कि ओके ओके रहेंगे, ओवरऑल नौ मैच के अंदर करीब तीस की वजह से वन सेवेंटी एट रन है इनके, रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। वसीम ओके ओके रहेंगे, हालांकि इनके ओवरऑल आंकड़े मैं आपको टेलीग्राम में पहुंचा दूंगा, टेलीग्राम से जुड़े रहेगा। Right arm right handed batting के साथ साथ यहाँ पर right arm sorry right handed batting करवा लेता है। पाँचवें नंबर पर बैटिंग के लिए आया था जहाँ पर जीरो पे आउट हो गया, लेकिन इनके ओवरऑल आंकड़े आप लोग देख लेंगे, इसके बाद निर्णय लेंगे। इसके साथ हमारे पास अमी अनी भौमिक है जो कि यहाँ पर दो मैच के अंदर बैटिंग से चौदह और अड़तीस जैसे स्कोर किए, एक मैच के अंदर यहाँ पर बैटिंग से कुछ नहीं किया। और विकेट्स की बात करें तो विकेट्स भी उन्होंने दो मैच के अंदर ही निकाली, जिसमें से एक मैच के अंदर दो विकेट और लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला था। इसके साथ हर्षम मुखर्जी जो कि पिछले दोनों मैच के अंदर दो दो विकेट निकाल रहे हैं, as a player very important रहेंगे। फरदीन खान एक डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं, लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले थे। ओवरऑल सात मैच के अंदर तीन विकेट है। राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ यहाँ पर राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज हैं। फिर बात आती है, हम लोग यहाँ पर बात करते हैं अर्जित पॉल, जो कि तीनों मैच के अंदर तो कुछ खास नहीं किया, बाकी ओवरऑल भी ग्यारह मैच के अंदर तीन विकेट ही है, तो अभी के लिए इनको मैं सजेस्ट नहीं करता, चाहो तो यहाँ पर रिस्क ले सकते हैं। सूर्य सुसैन नमता ओके ओके रहेंगे, नीचे खेले थे, दसवें नंबर पर खेले थे, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने सत्ताईस रन किए थे। तो अगली मैच के अंदर बैटिंग आएगी या नहीं कहीं कंफर्म नहीं कह सकते, विकेट कीपर बल्लेबाज है। बाकी शयान विश्वास इंपॉर्टेंस रहेंगे, पहली मैच के अंदर बारह रन के साथ एक विकेट निकाला और पिछली दोनों मैच के अंदर ये विकेट ले रहे हैं। ओवरऑल आठ मैच के अंदर दो विकेट है, विकेट कीपर बल्लेबाज है, लेकिन ओवर्स करवा रहे हैं हर मैच के अंदर, तो इस प्लेयर को आप लोग लेके जा सकते हैं। स्टार्टिंग में यहाँ पर ए घोष और फरदीन खान, डेथ ओवर्स में यहाँ पर ए भौमिक और शयान विश्वास यहाँ पर डेथ में आए थे। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह telegram channel पे दिए जाएंगे आपको। जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करना रहेगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी डेमो फैंटासी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ पर सयान के आर विश्वास और इनके साथ सयान डे दोनों ही यहाँ पर हमारी टीम के अंदर रहेंगे। सयान है और I think यहाँ पर इनका नाम भी सयान ही है, दोनों ही यहाँ पर सयान हमारी टीम के अंदर रहेंगे। आ, बाकी ऐसे बैटिंग सेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पर बी तमंग, इनके साथ ए भौमिक और इनके साथ डी रे हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर आप लोग एस हेल्डर को ले सकते हैं, ये कहीं ना कहीं यहाँ पर पच्चीस तीस रन बना के आपको अच्छा खासा एडवांटेज दे सकता है। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर एस गोयल और इनके साथ एच मुखर्जी हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर फरदीन खान ने लास्ट में के अंदर दो विकेट निकाली थी, लेकिन आगे का परफॉर्मेंस के ऊपर थोड़ा सा कन्फ्यूजन है इनका। बॉलिंग सेक्शन से मैंने चार प्लेयर लिए, जिसमें से ए पोल है, इनके साथ ए जाना, पी बारिक और ए घोष हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर और किसी प्लेयर के ऊपर रिस्क नहीं लेना है। टीम की बात करते हैं तो देखो कप्तान वाइस कैप्टन में सेफ जा रहा हूँ, यहाँ पर बी तमंग को कप्तान कर रहा हूँ, वाइस कैप्टन यहाँ पर एस गोयल को कर रहे हैं। एक तो आप लोग इनको रोटेट कर सकते हैं, मतलब एस गोयल को कप्तान करके बी तमंग को आप लोग वाइस कैप्टन कर सकते हैं, और एक रिस्क आप लोग यहाँ पर ए भौमिक के ऊपर ले सकते हैं कप्तान और वाइस कैप्टनशिप के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं इनसे भी एक्सेप्टेशन है। तो ये तीन तीनों प्लेयर में से ही किसी को कप्तान वाइस कैप्टन करना है स्मॉल लीग के लिए, और किसी प्लेयर के ऊपर रिस्क लेना रिस्क से ज़्यादा रिस्क हो जाएगा। <laughs> ओके, तो यही टीम रहेगी। अभी देखो इसमें भी अगर लाइन अप के बाद कुछ चेंजेस रहेगा तो उसका अपडेट और इसके साथ मेरी स्मॉल लीग की या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो भी आपको दी जाएगी, लेकिन वो कहाँ पर दी जाएगी तो वो आपको टेलीग्राम में दी जाएगी, क्योंकि यहाँ पर टीम देना पॉसिबल नहीं है आखिरी के वक्त पे। तो ये सारी अपडेट और आखिरी स्मॉल लीग की ग्रैंड लीग की टीम भी आपको टेलीग्राम में मिलेंगी, तो टेलीग्राम से जुड़िएगा। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो दिया हुआ है आप लोग को, वहीं पर मैंने telegram channel का लिंक दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से ही मेरी telegram channel को ज्वाइन करना है। सर्च बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए, तो अंडरस्टैंडिंग करिएगा, ओरिजिनल चैनल के लिए आपको यहाँ पर लिंक से ही ज्वाइन होना है। बाकी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों में और साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिलेंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग करोगे क्या? देखो सिंपल सी बात है, वीडियो को अगर आप लोग देख रहे हो तो वीडियो को पूरा देखो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी सी अपनी खुद की एक टीम बनाओ और अच्छी खासी विनिंग करते रहो। और बाकी मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।